नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज की जो हमारी वीडियो है वो है Study in Canada से रिलेटेड। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि हम आने वाले टाइम में वहाँ की जो 40-50 जो कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ हैं पब्लिक फंडेड हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। उनकी हर एक कॉलेज और यूनिवर्सिटी की वन बाई वन वीडियो लेकर आएंगे। हर एक वीडियो के अंदर हम सिर्फ उस स्पेसिफिक यूनिवर्सिटीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज की जो वीडियो है वो है यूनिवर्सिटी Cape Breton University, जो कि कनाडा के अंदर है, Nova Scotia के अंदर। तो उसके बारे में हमारी डिस्कशन रहेगी। इसके अंदर हम Cape Breton University है, इसके अंदर हम क्या-क्या डिस्कस करेंगे, यहाँ की एप्लीकेशन फ़ीस, इनके इनटेक, इनकी यूनिवर्सिटीज़ की जो ट्यूशन फीसेस हैं, इवन वहाँ पर कौन से certificate, diploma, PG, bachelor degree और मास्टर डिग्रीज़ हैं। अगर उनमें एडमिशन लेना है तो एडमिशन के लिए विदाउट आईएलटीएस भी ले सकते हैं, बट वीज़ा के टाइम आपको आईएलटीएस चाहिए चाहिए। अगर आपने आईएलटीएस के साथ डाल रहे हैं तो आईएलटीएस का क्या स्कोर चाहिए, अगर आप पीटी के साथ डाल रहे हैं या टॉफल के साथ डाल रहे हैं तो उसमें क्या-क्या स्कोर चाहिए। और इस यूनिवर्सिटीज़ को भी एसडीएस के थ्रू कंसिडर किया जाता है अगर आपके आईएलटीएस के स्कोर अप्रोप्रिएट हैं। तो आज कंप्लीट इसी के बारे में हमारी डिस्कशन रहेगी। अगर आप इस यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए जाना चाहते हैं Cape Breton University में, तो Crown Immigration आपकी डेफिनेटली हेल्प कर सकती हैं। उनके इंटेक के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो हम स्टार्टिंग करेंगे। पहले ये यूनिवर्सिटी की मैं लोकेशन फिर बता देता हूँ, Nova Scotia के अंदर है। एप्लीकेशन फ़ीस इसकी जो है वो 80 कनेडियन डॉलर है। यूनिवर्सिटी की जो ट्यूशन फ़ीस है वो चौदह हज़ार कनेडियन डॉलर से स्टार्ट होकर सोलह हज़ार कनेडियन डॉलर की है। काफ़ी इकोनॉमिकल ट्यूशन फीसेस हैं यहाँ पर। तो अभी यहाँ पर जो प्रोग्राम्स हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे और उनके आईएलटीएस कितनी रिक्वायरमेंट रहती है उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और इवन इस यूनिवर्सिटी के अंदर और क्या फीचर हैं, अगर आपकी प्रीवियस स्टडी इंग्लिश मीडियम में है तो आप एमओआई के साथ, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन के साथ भी इस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले सकते हैं। तो दूसरा क्या है आपको आ, लेकिन एट द टाइम ऑफ जब वीज़ा अप्लाई करना है दैट इज़ मैंडेटरी, तब आपको ये अपना आईएलटीएस लगाना पड़ेगा। Admission is the different thing और जो वीज़ा है वो डिफरेंट थिंग है। और इवन यहाँ पर अगर आपने आईएलटीएस के साथ अप्लाई करते हैं तो आपको जिस अथॉरिटी ने, ब्रिटिश अगर आ, ने आईएलटीएस इशू किया हुआ है, जहाँ आईडीपी वालों ने आईलेट्स इशू किया है, तो आपकी आईलेट्स की रिपोर्ट डायरेक्टली यूनिवर्सिटी को आपकी अथॉरिटी ने भेजनी है। ये एक इसके अंदर कंडीशन है। ऐसी कंडीशन यूएसए के अंदर मैक्सिमम यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में रहती है। तो कनाडा के अंदर भी कुछ स्पेसिफिक यूनिवर्सिटीज़ हैं, they are saying like that one. तो अगर आपका आ, जो प्रोग्राम है वो पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है, टू इयर्स डिप्लोमा है या बैचलर डिग्री है, तो आपके जो ओवरऑल बैंड है सिक्स पॉइंट फाइव होने चाहिए और किसी भी मॉड्यूल में सिक्स से कम नहीं होने चाहिए। अगर आप बैचलर ऑफ नर्सिंग इस यूनिवर्सिटी से करते हैं तो आपके जो बैंड है सेवन पॉइंट फाइव और किसी भी मॉड्यूल में सेवन से कम नहीं होने चाहिए। अगर आप यहाँ से एमबीए करते हैं तो एमबीए वाले के जो ओवरऑल बैंड सिक्स पॉइंट फाइव और किसी भी मॉड्यूल में सिक्स से कम नहीं होने चाहिए। और जीआरई की भी रिक्वायरमेंट है, आपका जीआर फाइव हंड्रेड होना चाहिए। ये ऐसी ऐसी इनकी रिक्वायरमेंट है। तो मैं ये बता दूं कि अगर आप पीटी के साथ अप्लाई करते हैं तो फिफ्टी नाइन है, अगर टॉफल के साथ अप्लाई करते हैं तो इसका जो टॉफल है वो एट्टी है। तो इस यूनिवर्सिटी के अंदर बत्तीस या बत्तीस सौ टोटल स्टूडेंट है, जिसके अंदर थर्टी परसेंट इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, जो कि चालीस कंट्री से हैं, जो थर्टी परसेंट जो स्टूडेंट हैं। तो अभी मैं प्रोग्राम्स के बारे में डिस्कस करूंगा, कौन कौन से प्रोग्राम हैं। इनटेक के बारे में बात करें, जैन, मई और सितंबर का यहाँ का मेन इनटेक है। सबसे पहले एमबीए के बारे में डिस्कस करेंगे, साथ में हम चाय का भी लुत्फ़ लेते रहेंगे। एमबीए में एडमिशन लेना है, आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए, बैचलर में सिक्सटी परसेंट से कम नहीं होने चाहिए। आपका जो आई एल टी है सिक्स पॉइंट फाइव जैसे आगे बताया था, तो किसी भी मॉड्यूल में सिक्स से कम ना हो। अगर आप पीटी के साथ फिफ्टी नाइन है, टॉफल एट्टी है, तो साथ में आपका मैंने पहले बताया था जी आर ई फाइव हंड्रेड है और साथ में एक एस ओ पी है, और इसकी फ़ीस सोलह हज़ार कनेडियन डॉलर है एम बी ए की। सोलह हज़ार कनेडियन डॉलर में आपको कनाडा में इस Cape Breton University में एडमिशन मिल सकती है। तो पब्लिक हेल्थ का प्रोग्राम है जो पोस्ट डिप्लोमा है, पोस्ट ग्रेजुएटेड डिप्लोमा है। इसमें अगर आपने एडमिशन लेना है, ये दो साल का प्रोग्राम है। इनमें कौन एडमिशन ले सकता है? अगर आपने एम बी बी एस की है या आपने बी डी एस की है या आपने बी डी एस की है या आप फिजियोथेरेपिस्ट हैं या बी फार्मा है या साइकोलॉजी में आपकी बैचलर डिग्री है, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो उसके बाद हमारे पास हेल्थ केयर मैनेजमेंट है, वो दो साल का प्रोग्राम है। ये भी सब जो प्रोग्राम है उन बच्चों के लिए जिन्होंने ऑलरेडी बैचलर की हुई है फिजियोथेरेपिस्ट में, चाहे आपने साइकोलॉजी में, चाहे आप बी डी एस हैं, चाहे एम बी बी एस है, तो <coughs> आपको उसमें भी <coughs> सॉरी एडमिशन मिल सकता है। आपके जो परसेंटेज है सिक्सटी फाइव से कम नहीं होने चाहिए। जो आपके कोर्स सब्जेक्ट है उनमें फिफ्टी से फिफ्टी परसेंट से कम नहीं होने चाहिए। तो हमारे पास जो अगला है पेट्रोलियम का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा है, दो साल का। ये उन बच्चों के लिए है जिन्होंने बीटेक की हुई है या बीएससी, एमएससी केमिस्ट्री, जियोलॉजी से की हुई है। Math require in bachelor, math ज़रूर हो आपका बैचलर के अंदर। तो आपके जो I L T S सिक्स वन फाइव उसमें आपका हो सकता है। इसी तरीके से हमारे पास अनदर पीजी डिप्लोमा है इलेक्ट्रॉनिक एंड कंट्रोल का। ये all electronic and electronic student जिन्होंने बीटेक की हुई है उनके लिए this is very good program. तो आपके जो परसेंटेज है बीटेक में 55 होने चाहिए। इसी तरह इन्वायरमेंट स्टडी है, केमिकल स्टडी है, तो इनमें भी आपके पास जो आपकी स्टडी है बीटेक चार साल की होनी चाहिए इन पीजी डिप्लोमा में अगर आपने एडमिशन लेना है। इन्वायरमेंटल हो, केमिकल इंजीनियरिंग हो या बीएससी एग्रीकल्चर चार साल की हो, तो इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। बैकलॉग का अगर हम बात करें तो यहाँ पर आठ से ज़्यादा बैकलॉग लोग एक्सेप्टेबल नहीं हैं। छोटी से छोटी टेक्निकल चीज़ हम देखने के बाद ही एडमिशन अप्लाई करते हैं। Crown Immigration को बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है कनाडा से रिलेटेड। इवन मेरी बहुत सारी वीडियो हैं हमारे चैनल के ऊपर। अगर आपका वीज़ा ऑलरेडी रिफ्यूज़ हो चुका है, आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं, आप किस वे से द्वारा अपने केस को रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वो रिप्रेजेंटेशन किस वे से बनाई जाती है, क्या उस रिप्रेजेंटेशन के अंदर आपको वहाँ की फेडरल जो कोर्ट हैं उनकी जजमेंटें कोर्ट करने की ज़रूरत है या नहीं है, ये कौन बता सकता है, वो ही बता सकता है जिसको टेक्निकल नॉलेज है। इवन अगर आपके ऊपर ऑलरेडी बैन लग चुका है, आप एक जेन्युइन स्टूडेंट थे, आपको आपका बैन लगने से पहले एक अपॉर्चुनिटीज़ देते हैं, प्रोसीजरल फेयरनेस लेटर आ चुका है तो उसको आप किस वे से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, उस आ, को किस वे से रिप्लाई करनी है। इवन अगर आपका जीसी की के अंदर कोई प्रॉब्लम आ रही है, कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करने की, या वहाँ पर आपको कोई कन्फ्यूज़न है, उसमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। इवन हम किसी भी स्टूडेंट का कोई ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं रखते हैं, आपकी जीसी की तक स्टूडेंट के साथ में इमीडिएटली शेयर की जाती है ताकि स्टूडेंट अपने स्टेटस को एवरी टाइम चेक करता रहे। तो ऐसे ऐसे हम फीचर्स प्रोवाइड करते हैं। इवन अगर आपका कनाडा के वीज़ा में कोई रिफ्यूज़ आ भी जाती है तो हमारे पास हंड्रेड कंट्रीज़ के ऑप्शन है जहाँ पर हम आपको ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकते हैं। इवन आप कनाडा में जा चुके हैं, आपने अपनी स्पाउस को या पेरेंट्स का भी कोई वीज़ा अप्लाई करना है तो उसमें भी हम आपकी हेल्प कर सकते हैं। तो सप्लाई चेन मैनेजमेंट, इसमें तो कोई भी कॉमर्स वाला, इंजीनियर वाला कोई भी स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है। इसमें भी नंबर ऑफ़ केसेस हम अप्लाई करते हैं। इसकी भी सोलह हज़ार कैनेडियन डॉलर की फ़ीस है। तो इसी तरीके से हमारे पास बहुत सारे बच्चों के पेरेंट्स के फ़ोन्स आते हैं कि हम अपने बच्चे को डायरेक्टली बैचलर करवाना चाहते हैं कनाडा के अंदर। ये Cape Breton University में हम आपको बैचलर डायरेक्ट के भी ऑप्शंस प्रोवाइड कर सकते हैं। ये तीन साल का bachelor of engineering technology petroleum, ये तीन साल की बैचलर है। ट्वेल्थ होनी चाहिए, 55 परसेंट से कम ना हो आपके, तो साथ में इंग्लिश, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, फिजिक्स और मैथमेटिक्स तीन सब्जेक्ट होने चाहिए, जितने भी ये तीनों मैंने बोले थे। तो अगर है आपके पास और सिक्स बैंड ईच है तो आपको डायरेक्टली इसमें बैचलर में एडमिशन मिल सकता है। इसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक एंड कंट्रोल है बैचलर डिग्री, इन्वायरमेंटल स्टडी में है, है इसी तरीके से हमारे पास केमिकल इंजीनियरिंग है बच्चों की, ये सारे के सारे नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट हैं, उनको इजीली वहाँ पर बैचलर डिग्री कर सकते हैं। इसी तरीके से सिविल इंजीनियरिंग में भी मिल सकता है, electro electrical and control engineering में भी, इन्वायरमेंटल में भी है, मैकेनिकल में भी है। ये सारे के सारे बच्चों को एडमिशन मिल सकता है। लेकिन इसकी जो फ़ीस है वो अप्रोक्स अठारह हज़ार कैनेडियन डॉलर से लगभग है एक साल की। इसी तरीके से हमारे पास मिनरल रिसोर्स की इंजीनियरिंग डिग्री है, उसमें भी एडमिशन लेना है तो मिल सकता है, ये चार साल की है। बैचलर इंजीनियरिंग का मटेरियल है, and engineering bachelor of engineering industrial है चार साल की, इसमें भी नॉन मेडिकल वाले स्टूडेंट को मिल सकता है। तो हमारे पास bachelor of hospitality and tourism की भी है तीन साल की, ये भी बच्चों को एडमिशन मिल सकता है। मैथ यहाँ पर रिक्वायर्ड है, तो मैथ यहाँ पर रिक्वायर्ड है अगर आपने ये करना है। Twelfth course math not required, twelfth commerce, अच्छा अगर ट्वेल्थ आपने कॉमर्स से की है तो तब आपको मैथ की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो इसी तरीके से एनर्जी मैनेजमेंट का भी है हमारे पास, बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन का भी है हमारे पास, bachelor of business administration legal studies का भी है हमारे पास, चार साल की डिग्री है। इसी तरीके से ह्यूमन रिसोर्सेज का है, मार्केटिंग मेजर है, ये भी चार साल की डिग्री है। इसी तरीके से सप्लाई चेन मैनेजमेंट की बैचलर डिग्री है, फाइनेंस की बैचलर डिग्री है, टूरिज़्म मार्केटिंग एंड मैनेजमेंट की बैचलर डिग्री है, इनमें सब में आपको एडमिशन मिल सकता है। तो दूसरा हमारे पास जो साइंस के बैचलर वाले बच्चों के लिए, इसमें जो बच्चे बायोलॉजी के साथ पढ़े हुए हैं उनके लिए हमारे पास ह्यूमन न्यूट्रिशंस है बीएससी, बायोलॉजी में बीएससी है, मैथमेटिक्स में बीएससी है, केमिस्ट्री में बीएससी है, <coughs> सॉरी साइकोलॉजी में बीएससी है, पब्लिक हेल्थ में बीएससी है। इसी तरीके से हेल्थ इमरजेंसी मैनेजमेंट में बीएससी है। नर्सिंग में भी आप इस जगह पर आप बात कर सकते हैं। Twelfth math is mandatory, seventy five percent से ज़्यादा होने चाहिए। तो नर्सिंग की काफ़ी डिमांड है कनाडा के अंदर। और प्लस टू में जो टेंथ में आपके एट्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा नंबर होने चाहिए। इसी तरीके से आर्ट्स वाले स्टूडेंट्स के लिए कम्युनिटी स्टडी है, bachelor of art and science in environmental study है, सोशोलॉजी है, साइकोलॉजी है, हिस्ट्री है, पॉलिटिकल साइंस है, ड्रामेटिक लिटरेचर है, इंग्लिश है, sports and physical activities leadership है, जेंडर एंड वुमेन स्टडी है। ये सारी की सारी बैचलर डिग्री है। आपके 55% होने चाहिए। ह्यूमैनिटी प्लस टू की हुई है तो तो म्यूज़िक में आप मिल सकती है, फिलोसफी में मिल सकती है, फ्रेंच में बैचलर डिग्री मिल सकती है। तो 55 ओवरऑल पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट का सर्टिफिकेट है। ये सारे के सारे ये प्रोग्राम्स हैं आपको Cape Breton University में मिल सकते हैं, जो कि Nova Scotia के अंदर हैं। इसी तरीके से मेरे पास 45 से 50 यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस हैं जो पब्लिक फंडेड रहेंगे, ये भी पब्लिक फंडेड हैं, उनकी भी वीडियो मैं वन बाई वन आप तक लेकर आता रहूँगा। जन इनटेक में यहाँ पर जाना है तो आप अभी ही Crown Immigration से संपर्क करें। Crown Immigration यहाँ पर आपकी डेफिनेटली एडमिशन करवा सकती है। तो कनाडा से रिलेटेड अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप इस Whatsapp नंबर पर मुझे संपर्क कर सकते हैं। मैं अपने चैनल पर इस टाइप की डेली दो वीडियोस अपलोड करता हूं। अगर आप चाहते हैं Whatsapp पर वीडियो मैं अपने Social Media पर अपलोड करूं, उसकी नोटिस सबसे पहले आप तक आए, तो आपको हमारे Social Media को इमीडिएटली फॉलो करना पड़ेगा। लास्ट यही रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी उसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.